हेलो एब्रिवन आज की हमारे न्यू रेस्पी होगी दाल चावल जो सबको पसंद आने वाले हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं उसके लिए मैंने यहाँ पे लिए चने की दाल, काली मशूर की दाल और मुंग की दाल इनको कम से कम 3-4 बर अच्छे से दो लेंगे दोने से क्या होगा जो हमारी खराब दाले होंगी वो उपर की ओर आ जाएंगी और जो सही होगी वो नीचे की ओर रह जाएंगी तो हमने अच्छे से दो लिया है इनको एक कुकर लेंगे उसमें सबी दालों को एड़ करेंगे दो तेल का क्या फाइदा है कई बार क्या होता जैसे हमारी दाल में सीटी आती है तो दाल निकलने लगती है इससे वो नहीं निकलेगी तो गैस को ओन किया कोकर को रख दिया यहां पे 5-6 सीटिया लगवाएंगे दूसरी तरफ दाल फ्राइ करने के लिए कुछ वैजिज की कटिं करेंगे तो यहां पे मैंने एक फ्यास एक टमाडर चार-पांच घरी मिर्च और एक सिम्ला मिर्च तो इनको अच्छे से काट लिया है मैंने पालक भी लिया है पालग को भी बारिकी से काठ लिया है, इससे क्या होता है जो दाल का टेस्ट होता है, नृ धुगना हो जाता है यहां ताल उबलकर तयार है, इसमें से तेजड पत्ता और बड़ी लाइची को निकाल लेंगे और दाल को एक गोटने के साथ अच्छे से गोटेंगे लाल फ्राइ करने के लिए एक फैन लेंगे उसमें दो चमच ओईल डालेंगे ओईल गरम हो जाए तो उसमें दो लो तेज पत्ता, दो बड़ी लाल मिर्च, जीरा, राई और लैसुन द्रुक का पेस्ट डालेंगे इनको हलका सा ब्राउन होने देंगे ब्राउन हो जाए तो इसमें डालेंगे प्यास और हरी मिर्च, हरी मिर्च के साथ सिम्ला मिर्च भी मैंने डाल दी है साथ मिर्च माटर डाल कर सारे मसाले एड़ करेंगे यहाँ पर मैंने लिया एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर एक छोटी चम्मच सबजी मसाला चुटकी भरहेंग डाल कर इसको अच्छे से और बोईल हुई दाल को इसमें डालेंगे पांच मिनिट बाद इसमें पालक के पते वो बिल्कुल बनकर तयार है दाल बनी है तो चावल तो बने हींगे तो उसके लिए मैंने यहां पे लिए है नासमती राइस यहां पे मैं मेजरमेंट के लिए एक गलास का यूज करूँगी यहां पे मैंने दो गलास चावल लिए हैं इनको अच्छे से वाश कर लेंगे यहां मैंने दो तिन बार चावल को अच्छी तरह से वाश कर लिया है और इनका जो पानी है वो निकाल दिया है फिर इसको पांच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे दाल चावल तो सब को पसंद होते हैं चावल बनाते हैं चावल बनाने की रैस्परि स्टार्ट करते हैं यहां पर मैंने की रिया दो चमच === तेल है एक तेस पत्ता दो लह और थोड़ा सा जीरा लह ब्राउन हो जाए तो यहां दो ग्लास चावल लिए थि-त 뜨 चाह सा ग्लास पानी यूज करेंगे थोड़ा सा नमक डालेंगे और फिर इसमें चावल डाल देंगे इनको अच्छे से मेक्स कर लेंगे और और कुकर का ढकन बन करेंगे दो सीटियां आने तक बेट करेंगे यहां पर हमारी दो सीटियां लग चुकी हैं तो देखी हमारे चावल भी बन कर तयार ह जीरा राइस तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं, इनको दाल से खाऊ या फिर गड़े से खाऊ, देखिए हमारे जो दाल चावल हैं, वो बन कर बिल्कुल रेडी हो चुके हैं, तो चलिए आप बताईए आप को हमारे ये रैसपी कैसी लगी, अगर अच्छी लगे तो प्लीस क शेर करना ना भूले इनको आम की अचार से खाकर देखिएगा बहुत ही टेस्टी लगते हैं इनका जो टेस्ट है वो दुगना हो जाता है लब्बाद